हालो दियर स्टूरेंट्स वेलकम बेक ट्यो और्गिनाइज नोले चैनल और आज की जो वीडियो है उसमें हम डसकस करने वाले हैं एक्टिविटी शीट नमबर 13 ठीक है रीडिंग कैंपेंग के तहत जो आपको वक्षीट दी जा रही है ठीक है उसमें सीरियल नमबर 13 वक्षीट हम करेंगे जो कि स्टेट कॉंसल ओफ एडुकेशनल रसर्च और ट्रेनिंग के और से आपके लिए 1 फेब्रेरी 2022 के लिए खिला भी हुआ है तो वक्षीट को शुरू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बैल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे बच्चों क्या दिया गया है आज की वक्षीट में Snakes and Ladders तो ये जरूर से आपने सब बच्चों ने गेम जो है खेला हुआ है कि किस तरह से जो सनेक है वो जैसे अगर सनेक काट लेता है तो हम वापिस इस नंबर पर आ जाते हैं अगर हमें ladder मिल जाती है तो हम उपर चळ जाते हैं है ना तो इस तरह का गेम आपने जरूर खे तो कि आतलों सीख्टेंगे और विच्चों से dio विख्शीट यहां और विट्टे सुनित्व क्वे vigor लीए चेया बाकर उपकी इस्वेश्व सकती हो रंप और दालों को यहां पर एक चोठा या याल में साब चाई वी एनस क्वेतर यानि साप सीधी आओ खेलें साप सीधी लेकर आओ अपनी मूधी मूधी क्या होता है बैटनी की जो होती है नैसे चौकी सी उसको बोलते हैं मूधी तो लेकर आओ अपनी मूधी इस खेल का मजा लें और करें कुछ लिखा पढ़ी यानि जो ये खेल जो है इस खेल का क्या करेंगे म जा लेंगे घर के सारे मेंबर जो भी हैं घर में वो साथ मिलके खेल सकते हैं और सारे इंज्वाइ कर सकते हैं आपके घर में आपके भाई हैं मम्मी हैं पापा हैं वो सब इस खेल को साथ मिलकर खेल सकते हैं और उन सब के साथ आपको मिलकर खेलना है गोटी कभी उपर कभी न नीचे आ जाएंगी तो गोटी कभी ऊपर कभी नीचे पासाफे को आखे मीचे तो ये क्या है ये पासा है ठीक है और कभी पासाफे को आखे मीचे कभी छे आए कभी कट जाए तो कभी तो आपके छे आते हैं छे आते हैं तो बहुत खुश होते हैं एकदम से हमारी गोटी जो वो चलता रहता है, देखो कौन आखीर तक पहुँचे, फिर देखा जाता है कि कौन जो है finish line तक जाएगा, सारे जो snakes है उनको cross करता हुआ, सारी conditions को cross करता हुआ, तो देखे, आप क्या दिया गया है, next, तो material required इसमें क्या दिया गया है, यह die, different color pieces, tokens या गोटी, तो एक die है, और क्या है, यह जो है, इसकी गोटिया होती है, आप देखे, आपको task दिया गया है बचो, task 1 है, play this game with your family members and try it down, तो आपको क्या करना है, अपने family members हैं, उनके साथ आपको यह game खेलना है, और जिस जिस के साथ आप यह game खेल रहे हो, उसका नाम भी आपको यहाँ पर बचो लिखना है, ठीके, नाम लिखना है, देखे, जैसे कवीता, name of player आपको लिखना है, your relation with them and age in years, तो जैसे आप कवीता है, कवीता कौन है, आपकी मदर का नाम है, उनकी age कितनी है माली जी, उनकी age 40 years है, तो बचो आपको अपनी मम्मी का नाम अपने भाई, अपनी बहन, जिसके साथ भी आप यह गेम खेल रहे हो, उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा, तो इसके इसका ध्यान रखेंगे, उसके बाद देखे, next है राहूल, राहूल कौन है, आपका brother है, उसकी age कितनी है, age है 16 years, तो यह जो है किसके लिए हो ज लिखना चाहते हो, अपनी sister का लिखना चाहते हो, मान लिजे, कोई भी नाम आप लिख सकते हो, लाइक, गरीमा है, तिक के, यानि अपनी sister का लिखना है आपको, relation जो है, आप sister लिख सकते हो, age उसकी लिख सकते हो, मान लिजे 10 years है, तो इस तरह से आप इसमें, अगर और भी member है आपके घर में तो वो भी आप लिख सकते हो जिनके साथ आप खेल रहे हो next देखे second task बच्चो दिया गया है रीमा, नीरा and रूपा start playing this game तो नीरा, रीमा और रूपा तीनों जो his game को start करते हैं let's find who is leading in the game आप देखेंगे कि कौन इस game में सबसे आगे है वो हम देखेंगे प्लेयर कौन कौन है अब देखें रीमा थ्रू अब रीमा ने कितने थ्रू किये है डाइक पे तो वो किये है देखें यह 6 है, 2 है, 4 1, 3 and 6 अब यहाँ पे आपको क्या करना है इन सब का sum करना है यानि इन सब का क्या करना है students इन सब का total आपको करना है तो यहाँ पे देखें sum दिया गया है तो यह कर लेंगे आप इस तरह से लिखना है आपको अपनी copy में 6 plus 2 plus 4 plus 1 plus 3 plus 6 आप इनका क्या करना है आपको total कर देना है clear तो कितना हो जाएगा 6 और 2 8 और 4 बारे बारे और 1 13 14 15 16 ठीक है 16 और यहाँ पे आजाएगा 20 22 जो है यहाँ पे total आजाएगा तो आपका sum कितना आजाएगा total 22 तो यहाँ पे आपको लिखना है 22 और फिर यहाँ पे आपको words में लिखना है 22 ऐसे यह worksheet आपको अपने copy में solve करनी है अब इसकी भी practice जो है बेटा मैं भी आपको answer दिखा दूँगी तो इसकी भी practice आप answer दिखाने से पहले खुद कीजिए पहले कि क्या आप इन सारे को sum कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो फिर अपना answer match कीजिएगा एक तो मैंने आपको करके दिखा दिया बाकी दो आप खुद से करके जो है try करेंगे वीडियो को pause करेंगे साथ साथ जो है पहले करेंगे और फिर आप इसके answer देखेंगे ठीके तो आइए इसके answer देख लेते हैं आपने कर लिया होगा सो बच्चों यहाँ से आप इसका answer कर लेंगे ठीके यह आजाएगा 22 इस तरह से आप लिख देंगे उसके बाद देखें 3 plus 5 plus 1 plus 4 plus ये दोनों क्या है 6 6 तो यह आजाएगा 25 ठीके उसके बाद देखें 4 plus 5 plus 4 plus 6 plus 6 और उसके बाद है plus 5 तो कितना आजाएगा, यह आजाएगा 30, clear, तो इस तरह से आप यह number लिख लेंगे, ठीक है, और इसमें, जो है, lead कौन कर रहा है, इसमें, रूपा जो है, वो क्या कर रही है, रूपा यहाँ पर lead कर रही है, ठीक है, रूपा lead कर रही है, बस आपको यह numbers इसी तरह से लिखने है, next, देखे, now, question number third है, if रूपा is at 14 number while playing, and she gets 6 on die, where will she be now, अगर रूपा जो है, वो कितने number पे है, बच्चो 14 पे है, और उसको 6 और मिल जाती है, जो वो die स्टालती है, तो उसको क्या मिल जाते है, 6 और मिल जाते है, तो वो कौन से number पे पहुँचेगी, तो बच्चो, रूपा 14 number पे है, खेलते हुए, और जब उसको 6 और मिलेंगे, तो वो कितने पे पहुचेगी, वो 20 पे पहुचेगी, 14 प्लस 6 कितने हो जाएंगे, यह हो जाएंगे 20, तो वो पहुच जाएगी, बच्चो, 20 पे, ठीक है, तो इस तरह से आपको यह अपनी worksheet complete कर लेनी है, और इसी त है कि आपको जो है 3 sums और भी करने है, practice करने है, क्योंकि बच्चो यह जो worksheet है ना आपकी, यह आपकी practice के लिए है, mission बुनियाद जो एक campaign जो चल रहा है, reading campaign चल रहा है, उसके तहट आपकी worksheet आ रही है, तो इसमें आपको अपने जो भी maths के basic हैं, English के basic हैं, Hindi के basic हैं, reading हैं, वो आपको focus करनी है, ज्यादा से ज्यादा reading करनी है, ज्यादा से ज्यादा जो simple sum है, उनको आपको करके देखना है, तो यह थी आपकी आज की बच्चो maths की activity sheet, उमीद करती हूँ, सभी बच्चो को यह snake ladder वाला game जरूर पसंद आया होगा, और इस तरह से आप जोड़ना सीख सकत हो, सो वीडियो अच्छे लगी, तो बच्चो वीडियो को जरूर से like करना, share करना और channel को subscribe करना, so thanks for watching, have a nice day.